IDTV
Modi 3.0 का कल शपथ ग्रहण होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ ही कई मंत्री भी शपथ लेंगे। कुछ बड़े नामों के बारे में तो कयास लगा रहे हैं कि उनका तो मंत्री बनना तय है, पर झारखंड के लोगों का सबसे बड़ा सवाल है कि उनके राज्य से कौन। अर्जुन मुंडा मोदी की पिछली कैबिनेट में मंत्री थे, वो अब चुनाव हार चुके हैं। Annapurna Devi राज्य मंत्री थीं, क्या अब उनका प्रमोशन होगा या डिमोशन, ये सब बातें झारखंड के लोगों के मन में चल रही है। झारखंड के केंद्र सांसदों को मंत्री में जगह मिलेगी, आज यह बड़ा सवाल है। नरेंद्र मोदी की सरकार गठन के बाद अब मंत्रिमंडल के बंटवारे को लेकर ये चर्चा तेज हो गई है। तो आपको बता दें कि झारखंड से ऐसे कई नाम हैं जिनकी मंत्री बनने की चर्चा है। आजसू के चंद्रप्रकाश चौधरी के साथ ऐसे पांच नाम हैं जो चर्चा में हैं। ये पांचों मोदी कैबिनेट की रेस में हैं। जानकारी के अनुसार इन पांच नामों में से फिलहाल किसी पर अब तक सहमति नहीं बनी है। चर्चा है कि पहले एक नाम तय होगा, इसके बाद कुछ महीनों के बाद दूसरे की घोषणा हो सकती है। एक साथ झारखंड से दो नाम नहीं होंगे, इसमें थोड़ा समय लग सकता है क्योंकि इस बार गठबंधन की महत्ता अधिक है। गठबंधन में मंत्री पद के कई दावेदार हैं। झारखंड में एनडीए का गठन सिर्फ आजसू से है। एक सीट आजसू के हिस्से थी। गिरिडीह से दूसरी बार चंद्रप्रकाश चौधरी जीतकर सांसद बने हैं। आजसू को पिछली बार मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली थी और इस बार भी संभावना कम है। बावजूद इसके आजसू ने अपना दावा बुलंद कर रखा है। ऐसे में यदि गठबंधन कोटे से चंद्रप्रकाश चौधरी मंत्री बन जाए, आश्चर्य नहीं होगा। आजसू को उम्मीद है कि प्रधानमंत्री गठबंधन को और मजबूत करने के लिए बेहतर फैसला लेंगे। आजसू को उम्मीद है कि उन्हें इस बार जगह मिलेगी। इसे लेकर आजसू के केंद्रीय मुख्य प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने कहा कि एनडीए मजबूत हो, हम भविष्य में और बेहतर प्रदर्शन कर सकें, इसे ध्यान में रखकर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फैसला लेंगे। हमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नेतृत्व पर पूरा भरोसा है। कोडरमा से सांसद Annapurna Devi का नाम फिलहाल सबसे आगे चल रहा है। इसकी दो बड़ी वजह है। पहली यह कि पिछले कार्यकाल में राज्य मंत्री का दर्जा मिला था, उनके प्रदर्शन से मोदी सरकार खुश है और उन्हें प्रमोट कर सकते हैं और कैबिनेट में जगह मिल सकती है। इसकी दूसरी बड़ी वजह है ओबीसी वोट बैंक। झारखंड में बड़ी संख्या ओबीसी की है। अगर कैबिनेट में Annapurna Devi को जगह मिलती है तो ओबीसी वोट बैंक साधने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम होगा। केंद्रीय कैबिनेट में महिलाओं की उपस्थिति अनिवार्य है। इस अनिवार्यता को भी Annapurna Devi पूरा कर रही हैं। अर्जुन मुंडा की हार के बाद भाजपा के पास झारखंड में कोई चेहरा नहीं है। ऐसे में anpurna एक बेहतर विकल्प हो सकती हैं। झारखंड के राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज है कि राज्य से दो नेताओं की प्रोफाइल मंगवाई गई है। उनके राजनीतिक सफर, वोट बैंक पर उनकी पकड़ और भविष्य में उनके मंत्री बनने का पार्टी या राज्य की राजनीति को कितना लाभ मिलेगा, पार्टी इसका आकलन करेगी। भाजपा से जुड़े सूत्रों की माने तो रांची के सांसद Sanjay Seth और जमशेदपुर से सांसद Vidyut Varan Mahto की प्रोफाइल दिल्ली मंगाई गई है। इसके बाद से ही मोदी के संभावित मंत्रिमंडल में इन दोनों के नाम की भी चर्चा तेज है। Sanjay Seth ने दूसरी बार जीत हासिल की है, जबकि Vidyut Varan Mahto ने तीसरी बार इस लोकसभा सीट को अपने नाम किया है। ऐसे में यह भी एक प्रबल दावेदार के रूप में सामने है। गोड्डा सांसद Nishikant Dubey ने चौथी बार गोड्डा लोकसभा सीट से जीत हासिल की है। निशिकांत तेज तर्रार नेता हैं। केंद्र में कई अहम मुद्दों को उठाते हैं और सुर्खियों में बने रहते हैं। केंद्रीय नेतृत्व में उनकी अच्छी पकड़ भी है। निशिकांत एक प्रबल दावेदार हैं, लेकिन विवादों में रहने की वजह से इनके नाम पर कुछ लोगों की असहमति है। निशिकांत एक बड़े दावेदार और कुशल वक्ता हैं। सदन में कई अहम मुद्दों को उठाते रहते हैं। ऐसे में झारखंड से मंत्रिमंडल में उन्हें जगह मिल सकती है। बहरहाल अब 24 घंटे में तस्वीर साफ हो जाएगी कि झारखंड से वो चेहरा कौन होगा जो पीएम मोदी के साथ मंत्री पद की शपथ लेगा।
IDTV Dhanush.